नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. हाजिर हुए मौसम की ताजा जानकारियों के साथ। Madhya Pradesh में तीन दिन से चल रहे ओले बारिश और आंधी का दौर अब थम जाएगा। दो दिन बाद 5 मार्च को नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव हो रहा है। इस वजह से प्रदेश के कई जिलों में फिर बारिश हो सकती है। दतिया में रविवार सुबह आंधी बारिश के साथ 10 मिनट तक ओले गिरे। मौसम विभाग ने रविवार को ग्वालियर, रीवा समेत 20 जिलों में बादल छाए रहने और गरज चमक का अलर्ट जारी किया है। इससे पहले शनिवार को मौसम का मिजाज बदला रहा। गुना, अशोकनगर और शिवपुरी समेत कई जिलों में आंधी बारिश और ओले गिरे। राजधानी भोपाल, हरदा और मुरैना में भी बारिश हुई। मुरैना में बारिश के चलते कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के लिए लगे स्वागत बैनर पोस्टर भी उड़ गए। वहीं शनिवार को गुना में अचानक मौसम बदल गया। तेज हवाओं के साथ करीब 15 मिनट तक बारिश हुई, साथ ही जमकर ओले भी गिरे। गुना के ही बमोरी में आंधी चलने लगी, इसी के साथ बारिश भी शुरू हो गई। अशोकनगर में गरज चमक के साथ बारिश हुई, ओले भी गिरे, जिससे फसलों को काफी नुकसान होने की खबर है। कई जगह तीन से पांच मिनट तक बैर के आकार के ओले गिरे। वहीं आपको बता दें कि दमोह, जबलपुर, नरसिंहपुर, सागर, सतना, सिवनी, भोपाल, उमरिया, बैतूल, ग्वालियर, नर्मदापुरम, पचमढ़ी समेत 20 से ज्यादा जिलों में बारिश का दौर जारी रहा। मौसम बदलने से कई कई जिलों में दिन का टेम्परेचर भी लुढ़का। उमरिया सबसे ठंडा रहा, यहां दिन का तापमान 22.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। तापमान में एक ही दिन में 12.5 डिग्री की गिरावट हुई है। भोपाल, इंदौर समेत बड़े शहरों में दिन के तापमान में खासी गिरावट हुई। भोपाल में 30.5 डिग्री सेल्सियस, इंदौर में 32 डिग्री, ग्वालियर में 23 डिग्री, जबलपुर में 24.5 डिग्री और उज्जैन में पारा 32 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। जबलपुर में एक ही दिन में 9.8 डिग्री सेल्सियस की गिरावट हुई। ग्वालियर में पारा 8.7 डिग्री, भोपाल में 4.9 डिग्री, इंदौर में 3.4 डिग्री सेल्सियस गिर गया। छिंदवाड़ा, सिवनी, नौगांव, सतना, पचमढ़ी, सागर, दमोह, रायसेन, मंडला, मलाजखंड, खजुराहो, नरसिंहपुर, बैतूल, सीधी और टीकमगढ़ में पारा 30 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा। एक ही दिन में इन शहरों में 8 डिग्री तक की गिरावट हुई है। धार में टेम्परेचर 33.4 डिग्री, शाजापुर खरगोन में 33.2 डिग्री, खंडवा में 33.1 डिग्री और रतलाम में पारा 32.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मुरैना, ग्वालियर, भिंड, दतिया, टीकमगढ़, सागर, दमोह, छतरपुर, पन्ना, सतना, कटनी, मैहर, उमरिया, डिंडोरी, अनूपपुर, शहडोल, सीधी, सिंगरौली, मऊगंज और रीवा में गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना जताई गई।